नमस्कार दोस्तों, Jaiwal point के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं MD CATEGORY के रिगार्डिंग कि MD CATEGORY क्या होता है, क्या मतलब इसका होता है, किस तरीके के लोग इस कैटेगरी के अंदर आते हैं, कट ऑफ क्या रहती है एग्जाम्स में, गवर्नमेंट जॉब की ये लोग कैसे प्रिपरेशन कर सकते हैं, क्या तमाम जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को देना चाहेंगे। देखिए दोस्तों, MD CATEGORY का मतलब होता है मल्टीपल डिसेबिलिटी, डिसेबिलिटी यानी कि जिसके शरीर में एक से ज़्यादा कमियां हों उसको मल्टीपल डिसेबिलिटी के अंदर लेते हैं। अब देखिए, अगर आप गूगल पे इसकी डेफिनेशन देखेंगे, गूगल पर इसका चेक करेंगे या किसी भी ऑफिशियल डाटा के हिसाब से आप देखेंगे तो MD का मतलब होता है, जैसे हमारी चार कैटेगरीज होती हैं आपकी, एक तो O H categories, V H categories. O H मतलब जो हड्डियों से रिलेटेड होती है, जिनको हाथ में दिक्कत, पैर में दिक्कत, बौनेपन की दिक्कत, या फिर इसमें 20-22 दिक्कतें ऐसी आती हैं जो ओ एच कैटेगरी के अंदर आती हैं। वी एच मतलब जिनको विजुअली यानी कि जिनके आइज़ में दिक्कत हो, जिनके आँख में दिक्कत हो, वो विजुअली हैंडीकैप। और तीसरी थी हमारी कैटेगरी एच एच, यानी कि जिनके कान में दिक्कत है, जो हेयरिंग है, हेयरिंग में जिनको दिक्कत है। ठीक है दोस्तों, तो ये कैटेगरीज आपकी पहले थी तीन कैटेगरीज, इसमें ओ एच, ओ एच यानी कि जो भी हड्डियों से रिलेटेड थी, और वी एच जो ब्लाइंड से प्रॉब्लम थी, और एच एच जो आपके ईयर से संबंधित थी। उसके बाद आपकी एक नई कैटेगरीज ऐड की गई, वो की गई MD कैटेगरीज। ठीक है दोस्तों, इसमें क्या किया गया, या तो ओ एच कैटेगरीज और वी एच कैटेगरीज में, यानी कि जो दो दिक्कत से है ओ एच और वी एच से, तो उसका आपका सर्टिफिकेट MD का बनेगा, या ओ एच कैटेगरी और Hh category से संबंधित है, इससे दो प्रॉब्लम से प्रॉब्लम है उसको ओ एच भी है और एच एच भी है, तो आपका MD का सर्टिफिकेट बनेगा। या आपको वी एच और एच एच में प्रॉब्लम है तो आपको जो है MD का सर्टिफिकेट बनेगा। इस तरीके का MD का सर्टिफिकेट आपका बनता है। लेकिन अब पता नहीं MD का जिस तरीके से मैं देख रहा हूँ, देखिए मैं इसमें बिल्कुल श्योर नहीं हूँ, हंड्रेड परसेंट नहीं हूँ, मैं आपसे पहले ही बोल देना चाहता हूँ, कभी आप मेरी बातों को बाद में कहें कि नहीं ऐसा नहीं है ऐसा है, अगर आपके रिगार्डिंग ऐसा है तो बता दीजिएगा जो मैं बोलने जा रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, क्योंकि मुझे लगता है MD CATEGORY में दिन पर दिन कंपटीशन बढ़ता जा रहा है, और किस कई बार जैसे मैं सेंटर्स पर जाता हूँ या कई बार लोगों को देखता हूँ तो उनको का मुझे नहीं पता कि उन लोगों ने सर्टिफिकेट कैसे बनाया, या डॉक्टर ने उनका जो है, मान लीजिए उनके हाथ में भी दिक्कत है या पैर में दिक्कत है, तो उसका MD का जारी किया हुआ है या नहीं किया हुआ है। ठीक है, मैं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हूँ, किया है नहीं किया, मैं आप लोगों से ये जानना चाहता हूँ। अगर कुछ लोग ऐसे हैं और वो सिलेक्टेड भी हो चुके हैं, क्योंकि जो ऑफिशियल डाटा है वो तो यही कहता है कि ओ एच और वी एच हैं या फिर एच एच, तीनों में से एक एक कमियाँ हो तो आपको उसका सर्टिफिकेट मिलेगा। लेकिन जिस तरीके से लोगों लगातार जो है सर्टिफिकेट्स इन लोगों के बढ़ते जा रहे हैं। तो उन हिसाब से देखा जाए तो एक मेरे पास कमेंट भी आया था कि डॉक्टर ने मेरा एमडी का बनाया हुआ है, मेरे हाथ में दिक्कत है और मेरे पैर में भी दिक्कत है, लेकिन मुझे नहीं लगता ऐसा सर्टिफिकेट डॉक्टर ने बनाया होगा, या तो उसको कुछ गलतफहमी हुई है, उसमें गलती हुई है। अगर ऐसा किसी के साथ बना हुआ है और उसमें लिखा हुआ है MD CATEGORY, तो वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है दोस्तों, हाँ उनका तो मुझे पता है जो लोग आँखों में दिक्कत है और हाथ या पैर में दिक्कत है उनका एमडी का सर्टिफिकेट बनता है, जो कि लोग चेंज भी करा रहे हैं और उनका सही भी है, वो एमडी कैटेगरीज में चले जाएँ, कम से कम ओ एच कैटेगरीज में थोड़ा सा कम होगा, थोड़ी भीड़ कम होगी। ठीक है दोस्तों, तो MD categories H H category से ज़्यादा लोग अब इसके अंदर शामिल हो रहे हैं। ठीक है दोस्तों, क्योंकि एच एच कैटेगरीज़ के कैंडिडेट तो बहुत ही कम है, इस वजह से इनकी कट ऑफ तो कम जाती है एच एच कैटेगरीज़ की। एम डी कैटेगरीज़ की अब कट ऑफ जहाँ तक है वो धीरे धीरे बढ़ती जाने लग रही है। जिस हिसाब से पहले इनकी सीट खाली रहती थी, अब सीटों पर इतना जो है सीट इनकी भरने लग रही है, खाली नहीं रहती। MD CATEGORY के सर्टिफिकेट लगातार बढ़ते जा रहे हैं और एमडी कैटेगरीज़ में आप जो है डॉक्टर से ही मिलिएगा अगर आपको दो दिक्कत है, और उनसे पता करिएगा कि क्या हमारा एमडी का सर्टिफिकेट बन सकता है। जो भी लोग दो प्रॉब्लम से रिलेटेड हैं, यानी कि जिनको कोई भी दो प्रॉब्लम है, एक बार आप थोड़ा सा डॉक्टर से सलाह लीजिएगा, पूछिएगा क्या एमडी का सर्टिफिकेट बन सकता है, नहीं बन सकता। क्योंकि जो ऑफिशियली यूट्यूब वगैरह, सॉरी जो गूगल वगैरह पर सर्च करते हैं उसमें तो यही सब लिखा रहता है। अगर ऐसा कुछ है तो आप देखिएगा, ठीक है, आप मुझे भी बताइएगा, और ताकि मैं और लोगों को पूरे श्योरिटी के साथ कह सकूँ कि हाँ इस तरीके से सर्टिफिकेट बनता है। आप कमेंट करके हमें भी बताइएगा और जानकारी दीजिएगा कि किस तरीके से किन किन लोगों के एमडी कैटेगरीज़ के सर्टिफिकेट बने हैं। देखिए, अगर आप एसएससी की तैयारी कर रहे हैं गवर्नमेंट जॉब में, तो एसएससी के अंदर जो pwd others लिखा रहता है उसमें भी शायद कहीं ना कहीं लोग गलतियाँ कर रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है। क्योंकि जो pwd others का मतलब होता है, pwd others आपने एक ऑप्शन देखा होगा, ठीक है दोस्तों, तो उसमें क्या होता है, उसमें एमडी कैटेगरीज़ के लिए वो होता है, pwd others होता है। लेकिन मुझे लगता है कि उसमें लोग वैसे भी गलती से ज़्यादा फॉर्म भर रहे हैं, जिनको यही नहीं पता मेरी कैटेगरीज़ क्या है, उनको नहीं पता O H V H H H क्या होता है। लगभग इन तीन कैटेगरीज़ के अंदर ही एटी परसेंट लोग आ जाते हैं और उन लोगों को लगता है कि इनमें से मुझे तो मेरी कोई भी डिसेबिलिटी नहीं है, तो वो pwd others पर कर देते हैं। ऐसा भी मुझे लग रहा है, ऐसा महसूस हो रहा है। जैसे मैं एसएससी के सेंटर्स पर देखता हूँ, pwd others के काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स होते हैं जो कि ठीक ठाक नॉर्मली लगते रहते हैं, जैसे उनको एक ही कमी हो या फिर उनके हाथ में या पैर में ही दिक्कत हो, लेकिन वो pwd others पर कर, करके रखते हैं। उनको नहीं लगता, मुझे लगता है उन लोगों को नहीं जानकारी है कि ओ एच कैटेगरीज के अंदर आते हैं या वे वी एच कैटेगरीज़ के अंदर आते हैं। अगर ऐसा कुछ है तो ये भी हमें आप कंफर्म करके बताइएगा कि आप लोगों ने कहीं ऐसा तो नहीं किया कि pwd others में आपने कर दिया और आप सिलेक्टेड हो चुके हो और फिर फाइनल में आपको बाहर आना पड़ा हो। ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि काफ़ी लोगों को स्टार्टिंग में जानकारी नहीं होती है ओ एच क्या होता है, एच एच क्या होता है। उन्हें लगता है ये कुछ अलग ही चीज़ है, हमारा तो pwd का सर्टिफिकेट है, इसलिए वे pwd अदर पर कर देते हैं, जो कि एसएससी में P O H V H H H करके लिखा होता है, एक ऑप्शन होता है pwd अदर। ठीक है दोस्तों, तो वो pwd others में भी काफ़ी लोग इस तरीके से गलतियाँ कर रहे हैं। और बाकी बात करें एग्ज़ाम्स की तो एक्स्ट्रा टाइम लेकर के, सब्सक्राइब लेकर के काफ़ी लोग जो है गलत चीज़ें कर रहे हैं, तो उन चीज़ों को से भी बचना चाहिए आप लोगों को। उसमें नुकसान आप ही का है, फाइनल में जा कर के आप ही लोगों को उसमें दिक्कत बनेगी। इसलिए एक्स्ट्रा टाइम वगैरह से इन सब चीज़ों से अपना देख करके आप जो है ध्यान से सारी चीज़ों को पहले जानकारी लेकर के उसके बाद ही आप फॉर्म फिलअप करा करें, क्योंकि बिना वजह अगर आपको सब्सक्राइबर क्रेडिट नहीं उस पर आप येस कर देते हैं, आपकी कैटेगरी कुछ और है, आप गलत कैटेगरी पर येस कर देते हैं, तो उसमें आप बिल्कुल जो है बाहर आओगे। लास्ट में फाइनल मेरिट में आप जो है चले गए तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप बाहर आओगे अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है। सेरेब्रल पाल्सी वगैरह की दिक्कत से भी आप लोग बचा करें, इसमें भी बहुत ज़्यादा लोग गलतियाँ करते हैं, सेरेब्रल पाल्सी पर येस करते हैं, एक्स्ट्रा टाइम पर येस करते हैं, उन चीज़ों से आप लोगों को बचना चाहिए, ठीक है दोस्तों। और तो इस वीडियो में इतना ही कहना चाहेंगे। वीडियो पर कमेंट करके आप बताएं, वीडियो को शेयर करें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें आप, ठीक है, लाइक करें, सब्सक्राइब करें ज़रूर, ठीक है दोस्तों। बाकी जो भी इन्फॉर्मेशन होगी हैंडीकैप कैटेगरी से रिलेटेड वो इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को लगातार दी जा रही है। पिछले लगभग दो साल के आसपास से हम लगे ही हैं आप लोगों के साथ कि हम जितना बेहतर कर सके उतना करने की कोशिश कर रहे हैं। लगभग दो साल Jaiwal point को पूरे होने जा रहे हैं। तो ठीक है दोस्तों, जो भी जानकारी हम देते हैं उसमें आप जो थोड़ा हमें बताया करें कि क्या सही है क्या नहीं है। इसी से आप लोगों का जो है जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हैं सभी को जानकारी पता चलेगी।